हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का B.ed course के mission one way चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे assessment for learning paper में B.Ed सेकेंड ईयर या सेकंड सेमेस्टर में यूनिट फाइव का एक टॉपिक लाए हैं जिसका नाम है graphic representation, जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं आलेख चित्रण। ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यूनिट फाइव का टॉपिक है जिसका नाम है ग्राफिक रिप्रेजेंटेशन। ये course nine assessment for learning का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, और इसमें आज हम लोग बात करेंगे histogram, pie chart, frequency polygon, ogive और Cumulative Frequency के बारे में बात करेंगे और ये कैसे निकाला जाता है इसके बारे में आज हम लोग बात करेंगे। ठीक है, और जो साथी मेरे इस चैनल पर नए आए हैं प्लीज़ जो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और B.ed के सभी दोस्तों तक शेयर जरूर करें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से B.ed के सभी टॉपिकों को बहुत ही आसान और सरल भाषा में अच्छे नोट्स के साथ बताया जाता है। यदि आप लोगों को किसी टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट लगता हो तो उस पर जो है आप लोग कमेंट जरूर करें और आप लोगों का वो टॉपिक पे वीडियो बना दिया जाएगा। ठीक है, और जिन लोगों को B.ed से संबंधित किसी भी पेपर का नोट्स चाहिए तो आप लोग जो है इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। ठीक है, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है जहाँ पे आप लोगों को B.ed के किसी भी पेपर का नोट्स जो है मिल जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं assessment for learning का graphic representation, जिसमें आज हम लोग बात करेंगे histogram के बारे में, pie chart के बारे में, frequency polygon के बारे में, ogive के बारे में और Cumulative Frequency ये कैसे निकाला जाता है और एग्जाम में ये पूछता भी है। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे प्रस्तावना के बारे में या इंट्रोडक्शन के बारे में। Graphic representation होता क्या है इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। इंट्रोडक्शन, प्रस्तावना। किसी आंकड़ों या डाटा को समझने के लिए इसे संख्या के द्वारा ही बनाया जाता है। कोई भी डाटा होता है उसको अगर हमको समझने के लिए हम लोग क्या करते हैं, स्टैटिस्टिक्स का प्रयोग करते हैं, सांख्यिकी का प्रयोग करते हैं। ठीक है, हमें कई ऐसे चीज़ें होती हैं जिन्हें हम शीघ्र आसानी व स्पष्टता से समझ सकते हैं। जो कई ऐसी चीज़ें होती है जिन्हें हम शीघ्र ही आसानी से उसे हम समझ सकते हैं। ठीक है, जैसे पहले हम लोग सेंट्रल टेंडेंसी में देखे थे मीन, मीडियन और मोड को कैसे निकाला जाता है, उस पर भी हम वीडियो बना चुके हैं। आप लोग वहाँ पे जो है assessment for learning playlist में जाके जो है देख सकते हैं। आजकल समाचार पत्रों, दूरदर्शन, मैगजीन, पुस्तकों आदि का आलेख देखे हैं। आलेख का उद्देश्य संख्यात्मक तथ्यों को चित्रों के माध्यम से दिखाए जाने वालों को आलेख चित्रण कहते हैं। मतलब ये हुआ कि कोई भी हम लोग जैसे मैगजीन देखते हैं, दूरदर्शन देखते हैं या समाचार पत्र या पुस्तकें देखते हैं आदि को आलेख में देखते हैं। ठीक है, इन सभी को संख्यात्मक तथ्यों को जब हम उनको जब हम लोग ग्राफिक के द्वारा रिप्रेजेंटेशन करते हैं तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, graphic representation कहते हैं, जिसको हम लोग डाटा रिप्रेजेंटेशन भी कह सकते हैं। ठीक है, अतः आलेख चित्रण के द्वारा किसी कार्य मात्र औसत उत्पादन के आधार पर एक सामान्य व्यक्ति के लिए मुश्किल होता है, इसीलिए इसे रेखाचित्र द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। ठीक है, इसे हम लोग क्या करते हैं, रेखाचित्र द्वारा प्रस्तुत करने से इन्हें हमें क्या हो जाती है, आसानी हो जाती है समझने के लिए। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे आज histogram के बारे में, जिसको हम लोग बोलते हैं स्तंभाकृति। स्तंभाकृति यानी histogram. ठीक है, आइए histogram क्या होता है इसके बारे में देखते हैं, ठीक, जिसको हिंदी में बोलते हैं स्तंभाकृति, ठीक है। histogram शब्द ग्रीक शब्द से बना हुआ है जो दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है। हिस्टो का अर्थ होता है ऊपर को खड़ी हुई कोई वस्तु तथा दूसरा का अर्थ होता है खींचना। अतः सांख्यिकी में ऐसे आयत जो वर्गांतर वर्गांतर में आवृत्तियों को दर्शाता है उसे हम लोग histogram कहते हैं। मतलब जब हम लोग किसी भी क्लास इंटरवल में किसी भी फ्रीक्वेंसी को हम लोग आयत के रूप में इस टाइप से दर्शाते हैं, इस टाइप से जब हम लोग दर्शाते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, histogram करते हैं। हम लोग पढ़े भी थे नाइन्थ क्लास के बुक में जो है ये दिया हुआ है histogram, ठीक है। तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, histogram कहते हैं। जब वर्ग अंतराल को हम लोग आवृत्तियों को हम लोग क्या करते हैं, आयत के द्वारा, आयत की तरह बना हुआ ये आयत के द्वारा दर्शाते हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, histogram करते हैं, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं स्तंभा आकृति बोलते हैं। histogram में एक्स एक्सिस पर वर्गांतर तथा वाई एक्सिस पर आवृत्तियों को दर्शाया जाता है। इसमें क्या होता है, एक्स एक्सिस जो होता है जब हम लोग बनाएंगे तो एक्स एक्सिस जो लाइन होता है, ठीक है, ये ऐसे वाला लाइन को हम लोग एक्स एक्सिस पढ़ते हैं मैथ में, ठीक है, और ये एक्स एक्सिस वाला लाइन होता है, इसमें हम लोग क्या करेंगे, वर्ग अंतराल यानी क्लास इंटरवल को हम लोग बैठाएंगे, सी आई को बैठाएंगे। और जो ये ऐसे वाला जो लाइन होता है, जो वाई एक्सिस वाला जो लाइन होता है, उसमें हम लोग क्या बोले बैठाएंगे, फ्रीक्वेंसी को बैठाना है, ठीक है। उसमें हम लोग किसको बैठाना है, फ्रीक्वेंसी को बैठाना है, ठीक। histogram में एक्स एक्सिस पर वर्गांतराल, एक्स एक्सिस पर वर्गांतराल तथा वाई एक्सिस पर आवृत्तियों को दर्शाया जाता है तथा वर्गांतर की ऊंचाई वहीं तक होती है जहां तक प्रतिनिधित्व करते हैं। जहां तक बारंबारता रहेगा यानी फ्रीक्वेंसी का जहां तक मान रहेगा वहां तक जो हम लोग वर्ग अंतराल को खींचते हैं, ठीक है। histogram बनाने में एक्स एक्सिस पर मापनी का निर्धारण किया जाता है, जो मापनी समान वर्ग अंतराल पर लिया जाता है। एक्सिस पे, एक्स एक्सिस पे जो भी हम लोग वर्ग अंतराल लेंगे वो समान दूरी पर लेना है, ठीक है। तथा वाई एक्सिस पर मापनी का निर्धारण मान रखा जाता है। वाई एक्सिस पे जो भी मान रखेंगे हम लोग आवृत्ति का यानी फ्रीक्वेंसी का, वो एक निर्धारित मान रखा जाएगा, ठीक है। जैसे एक हम लोग उदाहरण के माध्यम से समझते हैं, एक वर्गांतराल दिया हुआ है, ये है वर्गांतराल यानी इसको हम लोग सी आई भी बोल सकते हैं, क्लास इंटरवल वर्गांतराल ये दिया हुआ है, ठीक है। और ये दिया हुआ फ्रीक्वेंसी आपका आवृत्ति, ठीक। एक दिया पचपन से साठ, ठीक है, पचास से पचपन, पैंतालीस से पचास, पचास चालीस से पैंतालीस, पैंतीस से चालीस, ठीक है, इस तरह से दस से पंद्रह, ठीक है। यहाँ पे जो है वर्गांतराल दिया हुआ है और ये जो है क्या दिया हुआ है, ये जो है आपका आवृत्ति दिया हुआ है, ठीक है। और कुल जो है कितना हो गया, एन का मान कितना हो गया, पचास हो गया, ठीक है, सबका मान दिया हुआ है। अब हम लोग क्या करना है, ये वाला जो मान है वर्ग अंतराल वाला जो मान है, इसमें एक्स एक्सिस वाला मान बैठाएंगे और आवृत्ति वाला जो मान है वो वाई एक्सिस पे बैठाएंगे, ठीक है। तो आइए देखते हैं कैसे इसको बैठाएं हम। ये है histogram, ठीक है, ये देखिए आप इसको देख सकते हैं, एक मिनट, ये histogram को देखिए, ठीक है। इसमें क्या है, वाई एक्सिस को हम लोग यहाँ पे लिए और एक्सिस को, एक्स एक्सिस को लिए हैं, ठीक है, एक्स एक्सिस को यहाँ पे लिए हैं, ठीक है, एक्स एक्सिस वर्ग अंतराल यहाँ पे लिए हैं और वाई एक्सिस को यहाँ पे लिए हैं, ठीक है।
वाई एक्सिस को यहाँ पे लिए हैं, ठीक है, यानी एक्स एक्सिस यहाँ पे लिए हैं, ठीक है, और वाई एक्सिस, एक्स एक्सिस यहाँ पे लिए और वाई एक्सिस यहाँ पे लिए, ठीक है। अब जो भी मान दिया हुआ था दस से पंद्रह, ठीक है, दस से पंद्रह दिया हुआ था, उसका मान था दस से पंद्रह। अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे दस से पंद्रह का मान कहाँ तक था, दो तक था। तो आवृत्ति जो यहाँ पे है, आवृत्ति का जो मान है, ये वाला आवृत्ति का मान वाई एक्सिस पे रखना है, ठीक है, और वर्ग अंतराल का मान एक्स एक्सिस पे रखना है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे रखेंगे, देखिए आवृत्ति में दो, चार, छः, आठ, दस, बारह ऐसा मान रखना है जो सभी जो है मान वहाँ से बैठ जाए इसमें। जैसे दो, आठ, छः, दस, आठ, सात, चार, तीन, एक, एक, यहाँ पे जो है हाईएस्ट कितना तक है, दस तक है, इसलिए आप लोग दो का अंतर लेंगे यहाँ पे, दो, चार, छः, ठीक है। तो इस तरह से जो है histogram में हम लोग बैठा दिए और वर्ग अंतराल में भी बैठा देंगे, और उसका जो है दस से पंद्रह कितना था, दो था, तो दस से पंद्रह तक जो है हम लोग यहाँ पे ऐसे दो बना देंगे। फिर पंद्रह से बीस का मान कितना था, आठ तक था, तो ऐसे करके जो है सटा के जो है इसको फिर ऐसे करके खींच देना है, ठीक है। तो इस तरह से जो आकृति बनेगा वो किसका बनेगा, histogram का बना, ठीक है। तो हम लोग समझ में आ गया histogram, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं histogram. अब हम लोग बात करेंगे Frequency Polygon के बारे में। Frequency Polygon क्या होता है, आवृत्ति बहुभुज इसको हम लोग बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। पॉलीगॉन का शाब्दिक अर्थ होता है मेनी एंगल्स, बहु पॉलीगॉन यानी कि जिसका शाब्दिक अर्थ होता है बहुकोण, बहुकोण का मतलब होता है कई सारे एंगल, ठीक है। सांख्यिकी में वह वक्र जो आकृतियों को दर्शाया बहु बहुभुज कहलाता है। वो सांख्यिकी वो वक्र यानी वो कर्व जो हम फ्रीक्वेंसी को दिखाते हैं, आवृत्ति को जो दिखाते हैं, उसी को हम लोग बहुभुज कहते हैं। तथा जो अनेक भुजाओं से घिरी होती है उसे हम लोग आवृत्ति बहुभुज कहते हैं, और जो कई सारे भुजाओं से घिरी होती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, आवृत्ति बहुभुज कहते हैं, यानी Frequency Polygon कहते हैं, ठीक है। इसमें भी हम लोग बात करेंगे कि कैसे बनाया जाता है। इसमें एक्स एक्सिस पर वर्गांतराल तथा वाई एक्सिस पर आवृत्ति द्वारा दर्शाया जाता है। इसमें भी जो हम लोग क्या करेंगे, एक्स एक्सिस पे वर्गांतराल को रखेंगे और वाई एक्सिस पे फ्रीक्वेंसी यानी आवृत्ति को रखेंगे। इसको भी बनाते समय histogram आकृति के रूप में दर्शाते हैं। जब हम लोग इसको बनाएंगे तो histogram की तरह ही दर्शाएंगे। बहुभुज बनाते समय हम दो अतिरिक्त वर्ग अंतरालों की कल्पना करते हैं जिनकी आवृत्ति शून्य होती है। इसमें एक वर्ग अंतराल सबसे नीचे तथा सबसे ऊपर होता है, ठीक है। बहुभुज तैयार करने के नियम, बहुभुज तैयार करने के नियम क्या है? एक नंबर में सबसे पहले दो अतिरिक्त वर्ग अंतराल जिनकी आवृत्ति शून्य हो मान लेते हैं। सबसे पहले हम लोग ये रखेंगे कि जिसकी वर्ग अंतराल की आवृत्ति क्या होनी चाहिए, वो शून्य हो, उसको हम लोग जो है पहले क्या करेंगे, पहले दो अतिरिक्त वर्ग अंतराल जिसकी आवृत्ति शून्य हो मान लेना है, ठीक है। फिर दूसरा नंबर में है प्रत्येक वर्ग अंतराल में का माध्य जो है मध्य बिंदु ज्ञात करना है। प्रत्येक वर्ग अंतराल का हमें क्या करना है, मध्य बिंदु ज्ञात करना पड़ेगा। वर्ग अंतराल का मध्य बिंदु कैसे ज्ञात करेंगे, दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड करेंगे तो उसका जो है मध्य बिंदु ज्ञात हो जाएगा। मध्य बिंदु को एक्स एक्सिस पे अंकित करेंगे, जो भी मध्य बिंदु प्राप्त होगा उसका हम लोग उसको हम लोग कहाँ पे इंडिकेट करेंगे, एक्स एक्सिस पे इंडिकेट करेंगे, ठीक है। इन बिंदुओं को सरल रेखा द्वारा दर्शाया जाता है, ठीक है। अब हम लोग उदाहरण के माध्यम से समझते हैं।
जैसे ये एक उदाहरण हम लोग लिए वर्ग अंतराल, ठीक है, वही वर्ग अंतराल लिए हैं दस से पंद्रह, पंद्रह से बीस, बीस से पच्चीस, पच्चीस से तीस, तीस से पैंतीस, पैंतीस से चालीस, चालीस से पैंतालीस, पैंतालीस से पचास, पचास से पचपन, पचपन से साठ, ठीक है, वही वर्ग अंतराल हो गया। और आवृत्ति लिए हैं दो आठ छः दस आठ सात चार तीन एक एक, ठीक है, ये आवृत्ति है। अब वर्ग, अब हम लोग मध्य बिंदु कैसे निकालेंगे, ये मध्य बिंदु जो निकालते हैं ये कैसे निकालते हैं, इस दोनों को जोड़ देना है, दस प्लस पंद्रह को जोड़ के दो से भाग दे देना है, तो दस और पंद्रह पच्चीस, पच्चीस बटे दो हो गया बारह पॉइंट पाँच। तो ये जो आपका हो गया ये क्या हो गया, मध्य बिंदु हो गया इसका, दस से पंद्रह के का तक का जो है ये मध्य बिंदु हो गया, ठीक है। आइए इसको हम लोग देखते हैं frequency polygon को कैसे सजाया जाता है, इस तरह से बैठाना है, ठीक है। Frequency polygon को पहले एक्स एक्सिस में हम लोग अंतराल ले लिए जीरो से दस, दस से पंद्रह, पंद्रह से बीस, बीस से पच्चीस, पच्चीस से तीस, तीस से पैंतीस, पैंतीस से चालीस, चालीस से पैंतालीस, पैंतालीस से पचास, पचास से पचपन, पचपन से साठ, ठीक है। फिर दो चार छः आठ दस पंद्रह। अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे दस से पंद्रह के बीच में बारह पॉइंट पाँच आया था कि नहीं आया था मध्य बिंदु, उसी के बीच में यहाँ पे दो को लेना है, ठीक है, इसके बीच में, इसके बीच में लेना है, ठीक है। और फिर पंद्रह से बीस के बीच में लेना है आठ तक का, क्योंकि पंद्रह से बीस का आवृत्ति का मान आठ होता है। बीस से पच्चीस के आवृत्ति का मान कितना था वहाँ पे देख लीजिएगा, फिर आवृत्ति में यहाँ पे दिया हुआ। और इस तरह से सबको बैठाने के बाद इस सबको क्या कर देना, जोड़ मिला देना, सबको जो है ऐसे करते हुए मिला देना है। तो ये जो आपका निकल जाएगा वो क्या बनेगा, frequency polygon बन जाएगा। इधर वाला आपको जो है आवृत्ति वाला मान बैठाना है, वो भी एक अंतराल लेना है, जैसे दो से चार, चार से छः जो मान रहेगा उसमें बैठा देना है, ठीक है। तो हम लोग को यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं frequency polygon में। अब हम लोग बात करेंगे Cumulative Frequency के बारे में, संचयी आवृत्ति क्या होता है, जिसको हम लोग सी एफ कहते हैं, ठीक है। Cumulative frequency ये बहुत ही ईजी है, इसको हम समझते हैं संचय आवृत्ति क्या होता है। इस आवृत्ति को तैयार करने के लिए सर्वप्रथम वर्गांतरालों को शुद्ध श्रृंखला के रूप में परिवर्तित कर लेते हैं। एक्स एक्सिस को वर्गांतराल का उच्चतम सीमा तथा वाई एक्सिस को संचयी आवृत्ति आवृत्ति अंकित करते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे जो है एक हम लोग जैसे में लिए हैं प्राप्तांक, जैसे दस से चौदह, पंद्रह से बीस, पंद्रह से उन्नीस, बीस से चौबीस, पच्चीस से उनतीस, तीस से चौंतीस, पैंतीस से थर्टी नाइन, चालीस से फोर्टी फोर और फोर्टी फाइव से फोर्टी नाइन तक लिए हैं, ठीक है। और आवृत्ति का मान लिए जीरो चार पाँच सात ग्यारह नौ सात पाँच, ठीक है। शुद्ध वर्गीकरण कैसे होगा, देखिए दस से चौदह है यहाँ पे और यहाँ पे पंद्रह से शुरू कर गया है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ऐसा होना चाहिए जो यहाँ का संख्या और यहाँ का संख्या जो होना चाहिए वो बराबर होना चाहिए, ठीक है। यानी कि यहाँ का संख्या, यहाँ का संख्या और यहाँ का संख्या जो है यहाँ पे बराबर होना चाहिए, ठीक है। तो इसको कैसे किए हैं, तो देखिए यहाँ पे कैसे करना है।
जैसे यहाँ पे जो है आपको पॉइंट पाँच कम कर देना है और यहाँ पे पॉइंट पाँच जो है अधिक कर देना है, तो यहाँ पे दस में पॉइंट पाँच कम कर देंगे तो ये नौ पॉइंट पाँच होगा, ठीक है। यहाँ पे नौ पॉइंट पाँच होगा, से चौदह पॉइंट पाँच कर देना है, ठीक। फिर चौदह पॉइंट पाँच यानी पंद्रह से पॉइंट पाँच कम करेगा तो चौदह पॉइंट पाँच हो गया, चौदह पॉइंट पाँच से उन्नीस पॉइंट पाँच, फिर उन्नीस पॉइंट पाँच से चौबीस पॉइंट पाँच, चौबीस पॉइंट पाँच से उनतीस पॉइंट पाँच, उनतीस पॉइंट पाँच से चौंतीस पॉइंट पाँच, चौंतीस पॉइंट पाँच से thirty nine point five, thirty nine point five से forty four point five, forty four point five से फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव। तो देखिए फोर्टी फाइव का ये पॉइंट फाइव कम है, ठीक है। तो हम यहाँ बताएं ना कि इधर वाला से जो है पॉइंट फाइव कम कर देना है और इधर वाला में पॉइंट फाइव अधिक बढ़ा देना है, ठीक है। ये शुद्ध वर्गीकरण हो गया। अब इसका संचय आवर्ती कैसे निकालेंगे? पहला संख्या इक्वल्स टू संचय आवर्ती यानी जीरो का जीरो। अब जीरो में चार को जोड़ेंगे तो चार, चार में पाँच को जोड़ेंगे, चार में पाँच को जोड़ेंगे तो नौ आ जाएगा। फिर नौ में सात को जोड़ेंगे तो सोलह हो गया, सोलह को ग्यारह में जोड़ेंगे तो सत्ताईस हो गया, सत्ताईस को फिर नौ के नौ के साथ जोड़ेंगे तो छत्तीस हो गया, छत्तीस को जब फिर सात के साथ जोड़ेंगे तो तैंतालीस हो गया, तैंतालीस को जब पाँच के साथ जोड़ेंगे तो अड़तालीस हो गया। तो ये संचय आवर्ती निकालते हैं। संचय आवर्ती कैसे निकालते हैं? पहला पहला आवृत्ति, पहला संचय आवर्ती, ठीक। फिर जीरो में जीरो में चार को जोड़ देना है, जीरो में इस चार को जोड़ देना है, जीरो जीरो में फिर इस चार को जोड़ देना है तो चार हो गया। फिर इस चार को इस पाँच में जोड़ देना है तो नौ हो गया। फिर इस नौ को इस सात में जोड़ देना है, सोलह हो गया, सोलह मिल गया तो फिर उसमें आपको ग्यारह जोड़ देना है तो ग्यारह जोड़ सत्ताईस हो गया। इस तरह से जो आप जोड़ते जाएंगे तो संचय आवर्ती का मान निकल जाएगा, ठीक है। हाँ, तो कोई दिक्कत नहीं। अब हम लोग इसका Cumulative Frequency ग्राफ बनाते हैं, ठीक है। ये ऐसे हो गया, वही है जो भी आपका शुद्ध वर्गीकरण होगा, शुद्ध वर्गीकरण को एक्स एक्सिस में बैठाना है, ठीक है। और संचय आवर्ती को, इस बार संचय आवर्ती को यहाँ पे बैठाना है, ठीक है। आवृत्ति को नहीं, संचय आवर्ती को इसमें बैठाना है वाई एक्सिस में, ठीक है। और एक्स एक्सिस में शुद्ध शुद्ध वर्गीकरण को बैठा दिए। चौदह पॉइंट पाँच में कितना था, चौदह पॉइंट पाँच में जीरो था, तो जीरो पे यहाँ पे आ गया। ये देखो ये डाटा जो है वो जीरो पे आ गया, ठीक है, चौदह पॉइंट पाँच। उसके बाद फिर उन्नीस पॉइंट पाँच कहाँ पे कितना मान था उसका, पाँच था, तो यहाँ पे पाँच में बैठा दिए, ठीक है। इस तरह चौबीस पॉइंट पाँच कितना था, दस था, तो यहाँ पे बैठा दिए। इस तरह से उनतीस पॉइंट पाँच में संचय बारंबारता का मान कितना, संचय आवर्ती का मान कितना था, वो था आपका बीस। तो इस तरह से जो है आपका जितना मान रहेगा उसको बैठा के जो है इसको आपको क्या करना है, मिला देना है, एक एक आवृत्ति के रूप में बना देना है, इसलिए इसका नाम पड़ गया Cumulative Frequency यानी संचय आवर्ती कहते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को Cumulative Frequency तक यहाँ तक समझ में आ गया है। अब हम लोग बात करेंगे pie chart के बारे में, ठीक है। ये pie chart क्या होता है, ठीक। अब इसका हम अर्थ देखते हैं। pie chart एक प्रकार का ग्राफ है जो वृत्ताकार ग्राफ के रूप में होता है। pie chart जो होता है वो क्या होता है, एक वृत्ताकार ग्राफ है। जो वृत्ताकार ग्राफ जो होता है वो एक pie chart होता है, ठीक है। इसमें जैसे हम लोग जैसे हम इस इस तरह से हम लोग इसको बनाते हैं कि इतना जो है ये पार्ट हो गया, इतना इसका पार्ट हो गया, इतना इसका पार्ट हो गया, इतना इसका पार्ट हो गया, ठीक है। तो ये जो होता है वृत्ताकार ग्राफ के रूप में होता है। इसे संख्यात्मक मान को एक गोलाकार संख्या की ग्राफिक के क्षेत्र में विभाजित करते हैं तथा प्रत्येक भाग को पूरे एक भाग का अनुपातिक हिस्सा होता है। pie chart का कोण जो निकालना है वो कैसे निकाला जाता है, इसका सूत्र होता है दिया गया डाटा बटे डाटा का कुल मूल्य गुना 360। ये जो है इसका सूत्र है pie chart के कोण का, कि जो भी दिया गया डाटा रहेगा उसको बटे कुल डाटा का कुल मूल्य गुना 360 कर दीजिएगा तो pie chart का जो है एक भाग का जो है वो कोण निकल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप लोगों को pie chart बनाने में दिक्कत नहीं होगा इस सूत्र की मदद से। जैसे हम लोग एक उदाहरण समझते हैं, माना कि एक शिक्षिका छात्रों को उसकी उनकी पसंदीदा खेल के आधार पर अपनी कक्षा का सर्वेक्षण करती है, ठीक है, तथा ये जानना चाहती है कि कक्षा में कितने छात्र कौन से खेल ज़्यादा पसंद करते हैं। इसके लिए शिक्षिका कई खेल की तालिका बनाती है। जैसे एक तालिका बनाया उसने, खेल को इधर लिख दिया football, hockey, cricket, basketball, badminton, ये सब खेल जो है बच्चों के सामने में रखा। फुटबॉल में दस छात्र जो है इंटरेस्ट ले रहा था, हॉकी में पाँच छात्र रुचि ले रहे थे, क्रिकेट में पाँच छात्र, फुटबॉल में दस छात्र और बैडमिंटन में दस छात्र रुचि ले रहे थे, ठीक है। तो pie chart का कोण कितना होगा, दस बटे, अब ये चालीस कहाँ से आया, तो सबको जोड़ देना, दस पाँच पंद्रह, पंद्रह पाँच बीस, बीस दस तीस, तीस दस चालीस, तो चालीस को दस बटे चालीस अब गुना तीन सौ साठ करेंगे तो नब्बे, ये pie chart का कोण हो गया, ठीक है। अब देखिए फिर पाँच बटे चालीस गुना तीन सौ साठ, पाँच बटे चालीस गुना तीन सौ साठ तो पैंतालीस डिग्री, पाँच बटे चालीस गुना तीन सौ साठ इसको काटेंगे तो पैंतालीस डिग्री, दस बटे चालीस गुना तीन सौ साठ तो नब्बे डिग्री, ठीक है। और फिर जो है दस बटे चालीस गुना तीन सौ साठ तो ये नब्बे डिग्री हो गया, ठीक है। तो इस तरह से जो आप लोग काटने तो जानती हैं, इसको सॉल्व कर लिया। अब pie chart का प्रतिशत कितना हो जाएगा, तो दस बटे चालीस गुना एक सौ करना है, दस बटे चालीस जो भी यहाँ पे रहेगा उसको दस चालीस से भगा देना और गुना एक सौ करेंगे तो पच्चीस प्रतिशत। फिर पाँच बटे चालीस, पाँच बटे चालीस गुना एक सौ बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत, पाँच बटे चालीस गुना एक सौ बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत, दस बटे चालीस गुना एक सौ पच्चीस प्रतिशत और दस बटे चालीस गुना एक सौ पच्चीस प्रतिशत। तो ये जो है हमको एक आंकड़ा प्रतिशत में मिला कि फुटबॉल जो है पच्चीस प्रतिशत विद्यार्थी रुचि ले रहे हैं, हॉकी जो है बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत विद्यार्थी रुचि ले रहे हैं, क्रिकेट जो है वो बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत विद्यार्थी रुचि ले रहे हैं और बास्केटबॉल जो है वो पच्चीस प्रतिशत विद्यार्थी रुचि ले रहे हैं और बैडमिंटन जो है वो पच्चीस प्रतिशत विद्यार्थी रुचि ले रहे हैं। अब हम लोग को इसका जो है क्या बनाना है, वो बनाते हैं हम लोग pie chart, ठीक है। तो देखिए pie chart इसका हम लोग कैसे बनाएंगे। pie chart तैयार करें, पहले एक वृत्त खींचिए तथा प्रत्येक तिरछे खंड को चांद के से मापकर विभाजित कीजिए, ठीक है। कैसे, जैसे ये वाला पार्ट को फुटबॉल लिख लेना है, जो गेम रहेगा आपका, जो जो खेल रहेगा, football, basketball, badminton, hockey, cricket, ये ये खेल था, ठीक है। शिक्षिका ने यही सब खेल लिया था। अब हम लोग को ये देखना है कि फुटबॉल जो था वो कितना डिग्री का एंगल लिया था। तो फुटबॉल वो नब्बे डिग्री का और पच्चीस प्रतिशत, तो यहाँ पे हम लोग नब्बे डिग्री का इसका कोण बनाएंगे। फुटबॉल का कितना बनाएंगे, नब्बे डिग्री का। फुटबॉल का हम लोग नब्बे डिग्री का बना दिए, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं बास्केटबॉल का। तो बास्केटबॉल भी नब्बे डिग्री का था। फिर बैडमिंटन आप लोग देख लीजिएगा वहाँ पे नब्बे डिग्री का इसको बना दिए। बैडमिंटन कितना डिग्री का था, नब्बे डिग्री का था, ठीक है। हॉकी कितना डिग्री का था, पैंतालीस डिग्री का, पैंतालीस डिग्री का एंगल बना दिए यहाँ पे चंदा के माध्यम से। फिर क्रिकेट कितना था, पैंतालीस डिग्री का था। ये सभी जो है सभी एंगल बन गया, ये बन गया नाइन्टी, ये भी बना नाइन्टी, ये भी बना नाइन्टी, ये बना पैंतालीस डिग्री का और ये भी बना कितना डिग्री का, पैंतालीस डिग्री का। ये पच्चीस प्रतिशत भाग हो गया, ये पच्चीस प्रतिशत, ये पच्चीस प्रतिशत, ये बारह पॉइंट पाँच, ये बारह पॉइंट। तो इस तरह से जो आपका चार्ट बना pie chart, तो ये आपका क्या हो गया, ये आपका हो गया pie chart, ये आपका क्या हो गया, pie chart ये बना है, ठीक है। देखिए फुटबॉल वाला ये क्रॉस वाला हम लोग फुटबॉल लिए हैं, ठीक है। बास्केटबॉल बुंदा बुंदा वाला लिए हैं, वो डॉट डॉट वाला। बैडमिंटन ऐसे ऐसे वाला लिए हैं, ठीक है। आप लोग आकृति को चेंज कर सकते हैं। हॉकी इस टाइप से हम बनाए हैं और क्रिकेट जो है इस टाइप से आकृति ली है। तो ये जो आपका इंडिकेट करेगा कि ये जो आकृति है फुटबॉल वाला है, ये जो आकृति है वो बास्केटबॉल का है, ये जो आकृति है ये बैडमिंटन का है, ये जो आकृति है वो हॉकी का है और ये जो आकृति है वो क्रिकेट का है। इस तरह से भी जो है हम लोग पहले भी इस चीज़ को हम लोग हम लोग कहीं ना कहीं देखे हैं, तो आप लोग को याद आएगा कि वो pie chart ही है, ठीक है। इसका ये इंडिकेट, ये जो है इंडिकेट डाटा रहता है, ठीक। चलिए यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं। अब हम लोग बात करते हैं ogive के बारे में, ठीक है। ogive क्या होता है इसके बारे में बात करते हैं, जिसको हम हिंदी बोलते हैं तोरण, ठीक। ogive वह वक्र होता है जो ग्राफ पेपर पर संचय आवृत्ति को आकृति करके बनाया जाता है, आकृति करके बनाया जाता है, इसलिए इसे संचय वर्ग आवृत्ति वर्ग भी कहते हैं। इसकी रचना दो विधि से होती है, एक तो लेस देन ogive यानी से कम विधि, इसकी इसकी रचना जो हम लोग दो विधि से करेंगे, एक लेस देन ogive होता है और एक मोर देन ogive होता है। याद रखना है, एक होता है लेस देन ogive और एक होता है मोर देन ogive, से कम विधि और से अधिक विधि। इस विधि में हम निचली सीमाओं से शुरू करके आवृत्तियों को जोड़ते हैं। इसमें हम क्या करते हैं, निचली सीमाओं से बनाते हैं, निचली सीमाओं से जोड़ के जो है हम लोग आवृत्तियों को बनाते हैं। और मोर देन ogive में इस विधि में हम ऊपरी सीमाओं से जोड़ के जो है आवृत्तियों को क्या करते हैं, जोड़ते हैं, इसमें क्या करते हैं, घटाते जाते हैं, ठीक है। इस इस विधि में हम निचली सीमाओं से शुरू होकर आवृत्तियों को जोड़ते हैं, इस विधि में हम ऊपरी सीमाओं से शुरू करके आवृत्तियों को घटाते जाते हैं, ठीक है। आइए इसमें दो को बनेगा ग्राफ, ठीक है। उदाहरण के लिए निम्नांकित तालिका कक्षा दसवीं के विद्यार्थियों की संख्या की प्राप्त अंकों में वर्णन दिया गया है, इसी के आधार पर हम लेस देन ogive तथा मोर देन ogive ज्ञात करना है, ठीक है। जैसे एक मार्क्स दिया हुआ प्राप्तांक अंक जीरो से पाँच, पाँच से दस, दस से पंद्रह, पंद्रह से बीस, बीस से पच्चीस, पच्चीस से तीस, तीस से पैंतीस, पैंतीस से चालीस, ये एक जो है अंकों का जो है ये क्या है, वर्ग अंतराल है। विद्यार्थियों की संख्या जीरो से पाँच जो अंक लाए, इसके बीच में जो अंक लाए वो चार विद्यार्थी लाए, पाँच से दस के बीच जो अंक लाए वो छः विद्यार्थी लाए, और दस से पंद्रह के बीच जो अंक लाए वो दस विद्यार्थी लाए, पंद्रह से बीस में दस विद्यार्थी लाए, पच्चीस बीस से पच्चीस में पच्चीस विद्यार्थी, पच्चीस से तीस में बाईस विद्यार्थी, तीस से पैंतीस में अठारह विद्यार्थी और पैंतीस से चालीस में पाँच विद्यार्थी ने अंक लाया, ठीक है।
तो ये तो हम लोग ये तो क्वेश्चन था, अब हम इसको हल करते हैं। दिए गए सारणी में संचय आवृत्ति निकालते समय लेस देन ogive तथा मोर देन ogive अलग अलग प्राप्त करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग निकालेंगे लेस देन ogive. तो आइए लेस देन ogive कैसे निकालते हैं। देखिए ये हम लोग दोनों निकाले हुए हैं, इसमें हम इसको बहुत अच्छे से समझते हैं। देखिए लेस देन ogive में क्या लिखना, पाँच से कम, क्योंकि वहाँ पे पाँच से कम था, जीरो से पाँच था, ठीक है। वर्ग अंतराल को ध्यान से देखना है, जीरो से पाँच है, फिर पाँच से दस है, तो आपको लिखना है जीरो से पाँच से कम, दस से कम, पंद्रह से कम, बीस से कम, पच्चीस से कम, तीस से कम, पैंतीस से कम, चालीस से कम, ये लिखना है लेस देन ogive में। और मोर देन ogive में आपको लिखना है अंक में जीरो से अधिक। देखिए वहाँ पे हम क्या किए थे, पाँच से कम लिए थे, यानी कि जब लेस देन ogive निकालेंगे तो अधिक मान वाला से लेंगे, ठीक है, और जब मोर देन ogive निकालेंगे तो कम अंक वाला से लेंगे, यानी जीरो से अधिक लेंगे, पाँच से अधिक लेंगे, दस से अधिक लेंगे, पंद्रह से अधिक लेंगे, बीस से अधिक लेंगे, पच्चीस से अधिक लेंगे, तीस से अधिक लेंगे और पैंतीस से अधिक लेंगे, ये लिखेंगे मोर देन ogive में, ठीक है। मतलब यहाँ पे एक बार और हम समझा देते हैं अच्छे से। जैसे ये जीरो वाला जो मान आएगा ये आपका less than ogive, more than ogive में आएगा, और पाँच वाला जो मान आएगा वो लेस देन ogive में आएगा, क्योंकि हम यहाँ पे परिभाषा में भी लिख चुके हैं, ठीक है, कि इस विधि में हम निचली सीमाओं से शुरू करके आवृत्तियों को जोड़ते हैं, निचली सीमा से शुरू करना है, ठीक है। और मोर देन में इस विधि में ऊपरी सीमाओं से शुरू करके आवृत्ति को क्या करते हैं, घटाते हैं, ठीक है। तो आइए फिर हम समझते हैं इसको। तो लेस देन ogive और मोर देन ogive में अंक का मान बैठा दिया। अब संचय आवृत्ति जो मान दिया हुआ रहेगा चार, दस, बीस, तीस, पचपन, पचहत्तर, सतहत्तर, पंचानवे, एक सौ, इधर मान रखें। अब इसमें उल्टा पाँच से शुरू करना है, यहाँ पे पाँच, तेईस, पैंतालीस, ठीक है, सत्तर, अस्सी, नब्बे, छियानबे और एक सौ, ये जो आपका इधर मोर देन ogive वाला मान हो गया, ठीक है। और ये वाला जो मान हो गया वो संचय आवृत्ति वाला लेस देन ogive वाला मान हो गया, ठीक है। तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब हम लोग बात करते हैं इसको जो है आ, दोनों का हम लोग ग्राफ खींचेंगे ogive ग्राफ में, less than graph, less than ogive graph में। देखिए मोर देन ogive ग्राफ और लेस देन ogive ग्राफ ये दोनों दिखाया है। तो देखिए यहाँ पे हम लोग समझते हैं लेस देन ogive ग्राफ में कि इसमें हम लोग लेस देन ogive वाला ग्राफ और मोर देन ogive वाला ग्राफ लिए, ठीक है। तो इसमें निचली सीमा से शुरू किए, जीरो से शुरू किए, और यहाँ पे ऊपरी सीमा से शुरू करना एक सौ से, ठीक है। जो भी मान रहेगा आपका पाँच, पाँच रहेगा, पाँच का अंक कितना था तो वो चार था, तो यहाँ पे बैठा देना है। फिर दस का अंक कितना था, दस तक था, तो यहाँ पे बैठा देना है। इस तरह से बैठाने के बाद इसको जो है मिला देना है। और इधर मोरगे मोरगे ogive में का भी जो मान इसी तरह से जो भी फ्रीक्वेंसी जो आपका नीचे का जो है वो वो वर्ग, वर्ग अंक वाला मान बैठाना है, नीचे में अंक वाला मान बैठाना और यहाँ पे जो है संचय आवर्ती वाला मान बैठाना है, ठीक है। और उसके हिसाब से जो है इसको तैयार कर लेना है। ये हो गया मोर लेस देन ogive और मोर देन ogive का जो है ये ग्राफ आप लोगों को समझ में आ गया, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं यहाँ तक जो है आप लोगों को जो है आपको फ्रीक्वेंसी polygon histogram, ठीक है। उसके बाद जो है आपका फिर Cumulative frequency, pie chart और ogive जो है यहाँ तक जो है आप लोगों को बहुत ही अच्छे ढंग से जो है अच्छे जो है समझ में आ गया। ये ग्राफिक रिप्रेजेंटेशन का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक था assessment for learning का, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं, फिर हम लोग नए चैप्टर में नए वीडियो के साथ शुरू करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।